नमस्कार अशोक जी।
जी नमस्ते।
कोई भी कार्यालय है और उसके अधीन कोई भी कार्य हो रहा है तो उसमें होने वाले सामान के खर्चे आदि सब होते ही हैं। हम ये पूछना चाहेंगे, क्या उनकी रसीद यानी बिल वाउचर हम मांग सकते हैं?
बिल्कुल मांग सकते हैं। अगर हम जन सूचना अधिकार अधिनियम की धारा आठ उपधारा एक ख का अवलोकन करें, इंग्लिश में अगर बोलें तो सेक्शन एट वन डी को देखें तो वो जो भाषा प्रयुक्त हुई है कि अगर ये commercial confidence या ट्रेड सीक्रेट, वाणिज्यिक गोपनीयता जिसको बोलते हैं,
जी जी हाँ, जिसका पहले भी चर्चा कर चुके हैं एक वीडियो में।
हाँ वो ट्रेड सीक्रेट पर चर्चा हुई है।
हाँ।
तो अगर हम उस बिल वाउचर को डिस्क्लोज करने जा रहे हैं, क्योंकि वह बिल वाउचर हमारे कार्यालय में किसने दिया, किसी तीसरे ने दिया, वह उसके व्यवसाय है, दुकान है, प्रतिष्ठान है, उसने हमको दिया है, उसकी अपनी अलग एंटिटी है।
हम्म हम्म
क्योंकि हम जब कानून की बात करते हैं तो कानून की दृष्टि में वह एक व्यक्ति हुआ ना, कृत्रिम व्यक्ति हुआ।
बिल्कुल। हम्म
तो जब हम उसके बिल वाउचर को डिस्क्लोज करने जा रहे हैं तो निश्चित रूप से तृतीय पक्ष की हम बात करने जा रहे हैं।
हाँ।
अब यहां पर मैं बताऊं, पहले हमने वीडियो डाला हुआ है, तृतीय पक्ष से संबंधित सूचनाएं यदि वह व्यापक जनहित में नहीं है तो जन सूचना अधिकारी उनको उजागर नहीं करता है।
हम्म
यहां जो बिल वाउचर मांग रहे हैं, चूंकि वो कृत्रिम व्यक्ति है, अगर उसके प्रतिस्पर्धात्मक क्षमता यानी कॉम्पिटिटिव कैपेसिटी को निगेटिवली अफेक्ट करता है और सार्वजनिक हित में भी नहीं है, किसी व्यक्ति विशेष या दो चार लोगों को फायदा पहुंचाने वाला है, तो ऐसी सूचनाओं को उजागर करने से मुक्त किया गया जन सूचना अधिकारी को।
हम्म
मान लीजिए आपकी कोई दुकान है, आपका कोई प्रतिष्ठान है, आपने किसी संगठन को, विभाग को, कार्यालय को सामान सप्लाई किया, उसके बदले में आपने पेमेंट लिया और बिल दिया।
हम्म
अब जब मोलभाव होता है, चूंकि सरकारें भी दुकानों से मोलभाव करती हैं, भाई इतने में नहीं इतने में दो, जैसे आप सब्जी खरीदते हैं, सामान खरीदते हैं, कुछ भी खरीदते हैं, मोलभाव करते हैं।
हाँ बिल्कुल। हाँ।
तो आपने अगले से मोलभाव किया, उसने आपको सस्ते में दिया, महंगे में दिया, ये अलग विषय है।
हाँ बिल्कुल।
लेकिन उसने मार्केट को देखते हुए, अपनी प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति को बचाते हुए आपको सप्लाई किया उसने।
हम्म
अब पता नहीं उसने, हो सकता है वो सामान अभी दूसरे को दूसरे के यहाँ लेने जाते तो महंगा मिलता, उसे सस्ते में दे दिया। तो अगर अभी आप डिस्क्लोज करवाओगे इसको तो उसकी मार्केट में जो उनकी यूनियन है, जो उनके संगठन, उसमें उसकी बदनामी होगी। तो अगर प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति उसकी प्रभावित होने वाली है या मार्केट में उसकी विश्वसनीयता है वो प्रभावित होने वाली है और सार्वजनिक हित नहीं हो रहा है, तो ऐसी सूचनाएं प्रकटीकरण से मुक्त होती हैं।
मुक्त है।
अब फिर यहां सवाल आता है, सूचना फिर कैसे प्राप्त करें हम, है ना, क्योंकि सार्वजनिक धन का उपयोग हुआ है तो उसके लिए सिर्फ एक विकल्प है।
हाँ बिल्कुल। हाँ।
हमने पहले भी वीडियो डाली है, उसमें चर्चा किया है कि जब कहीं पर ऐसी स्थिति आए कि विभाग ये कहे या उस संगठन ये कहे कि नहीं साहब ये तो सूचना प्रकटीकरण से मुक्त है, तो हमको चाहिए कि हम उस विभाग के उस पत्रावली को स्पेसिफाई करते हुए जन सूचना आवेदन दें और उसमें प्रेयर करें कि हम दिनांक इतना को इतने बजे, जो भी समय आप चाहते हैं, उस पत्रावली का निरीक्षण करना चाहते हैं। निरीक्षण से आपको मना नहीं कर सकते हो। और जब आप निरीक्षण करेंगे तो पेंसिल आपके हाथ में होगी, कागज आपके हाथ में होगा। जो आप निरीक्षण कर रहे हैं उसमें चाहें तो आप उसको लिखते हुए अपना एक डॉक्यूमेंट तैयार कर सकते हैं जैसे जैसे लिखा हुआ है, और उसका उपयोग आप साक्ष्य के रूप में अदालतों में भी कर सकते हैं एफिडेविट के साथ। इंस्पेक्शन करेंगे तो उस फाइल तक एक्सेस से हमको नहीं मना कर सकते, उस फाइल का इंस्पेक्शन करने से नहीं मना कर सकते।
हाँ बिल्कुल। हम्म।
और चूंकि बिल और वाउचर उस फाइल के पार्ट हैं, इसलिए उसको सीवियर नहीं कर सकते सेक्शन टेन के तहत, अलग नहीं कर सकते उसको, तो हम उसका इंस्पेक्शन करके सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं।
हम्म। ओ, धन्यवाद अशोक जी आपका इस विषय पर जानकारी देने के लिए। बंधुओं, आपसे निवेदन है कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं, जिससे कि आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियोस मिलती रहें। धन्यवाद।
नमस्ते।